आज हम बात करने वाले हैं दसवीं कक्षा के विज्ञान विषय से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपको इन सभी प्रश्नों से जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, यहाँ से प्रश्न देखने के लिए मिल सकता है, इसीलिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम देखते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न क्या होगा हमारा, वृक्क के कोई दो प्रमुख कार्य लिखिए। अब ये प्रमुख कार्य क्या होंगे, तो यहाँ पर दो प्रमुख कार्य बताने हैं। उत्तर होगा वृक्क निरर्थक तथा विषैले पदार्थों का निष्कासन करते हैं। पहला ये कार्य हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है और ये आपकी परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पहला जो हो क्या कार्य होगा, क्या होगा, वृक्क का कार्य क्या होता है, निरर्थक तथा विषैले जो पदार्थ होते हैं इनका निष्कासन करते हैं, यानी शरीर से बाहर निकालते हैं। उसके बाद दूसरा महत्वपूर्ण कार्य क्या होगा, वृक्क रक्त के माध्यम से शरीर के अंतः वातावरण को संतुलित बनाए रखते हैं और रक्त के पीएच मान, पराक्रमी दाब आदि को स्थिर रखते हैं। वृक्क रक्त के माध्यम से शरीर के अंतः वातावरण को संतुलित बनाए रखते हैं। ये रक्त के पीएच मान, पराक्रमी दाब आदि को स्थिर रखते हैं। इंपॉर्टेंट है, हम आगे देख लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे मनुष्य के श्वसन अंगों की विशेषताएं लिखिए। मनुष्य के श्वसन अंगों की विशेषताएं लिखिए। यहाँ पर हम देखेंगे पहली विशेषता क्या हो जाएगी, श्वसन सतह, श्वसन की जो सतह है, श्वसन सतह नम होनी चाहिए। दूसरा, श्वसन सतह पर रक्त कोशिकाओं का जाल फैला होना चाहिए। श्वसन सतह का क्षेत्रफल अधिक होना चाहिए। तो ये कुछ तीन हैं, यहाँ पर तीन प्रमुख विशेषताएं हैं श्वसन अंगों की। आगे हम देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या होगा, त्वचा के कार्य लिखिए। त्वचा के कार्य लिखिए। यहाँ पर कुछ प्रमुख कार्य हैं। शरीर के ताप का नियमन करती हैं, करती है क्या, त्वचा। उसके बाद दूसरा कार्य होगा शरीर की आकृति को बनाए रखती है। तीसरा प्रमुख कार्य क्या होगा, यह उत्सर्जन में सहायक होती है। पसीने के रूप में अनावश्यक जल एवं खनिज शरीर से बाहर निकालती है क्या, त्वचा। हम आगे देख लेते हैं मनुष्य में पाए जाने वाले दांतों के प्रकार तथा उनके कार्य लिखिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है, तो इसको ध्यान रखेंगे। और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप इसको नोट कर लीजिएगा, या फिर आपके पास तीसरा ऑप्शन ये है, इस वीडियो को दो बार या तीन बार देख लीजिएगा, ये निश्चित तौर पर आपको याद ही हो जाएंगे। आपको ना तो लिखने की ज़रूरत पड़ेगी और ना इनको बार बार रटने की जरूरत पड़ेगी और समझने का प्रयास आप जरूर किया करिए। हम देख लेते हैं यहाँ पे पहला क्या हो जाएगा, मनुष्य में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। कृंतक, क्या कृंतक, ये जबड़ों में, ये दोनों जो हैं, दोनों जबड़ों में, हमारे जो दोनों जबड़े होते हैं इनमें चार दांत, चार चार होते हैं कृंतक दांत। ये काटने व कतरने का काम कहते हैं, इसलिए इन्हें काटने वाले दांत भी कहा जाता है। किनको? कृंतक दंत को। और फिर होते हैं रदनक, क्या रदनक, ये दोनों जबड़ों में दो दो होते हैं। पहला है कृंतक, दूसरा रदनक, ये दोनों जबड़ों में दो दो होते हैं। ये भोजन को चीरने फाड़ने का काम करते हैं। और अग्र चवर्णक, चर्वणक के बोलते हैं इसको, चर्वणक, ठीक है, आप ध्यान में रखेंगे। ये दोनों जबड़ों में जो जबड़े होते हैं चार चार होते हैं और भोजन को चबाने वाला, चबाने का कार्य करते हैं, इसीलिए इन्हें चबाने वाले दांत भी कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पर चवर्णक होगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने लिखना, यहाँ पर लिखा नहीं है, यहाँ पर अग्र चवर्णक हो गया, यहाँ पर होगा चवर्णक, ठीक है, इसको आप लिख लीजिएगा। यहाँ पर दांत मैं लिखने के लिए भूल गया हूँ, इसको ध्यान रखिएगा। ये दोनों जबड़ों में छः छः होते हैं, भोजन को पीसने का कार्य करते हैं, चबाने वाले, चीरने वाले और काटने वाले, और ये होते हैं पीसने वाले। ये चार प्रकार के दांत हो जाएंगे, इंपॉर्टेंट हैं। और इनसे यहाँ पर दो चीज़ें हैं, दांतों के प्रकार देखने के लिए मिल गए हैं। पहला कृंतक, रदनक, अग्र चर्वणक और फिर हो जाएगा चर्वणक, ठीक है। ये हो जाएंगे चार प्रकार के दांत और इनके जो कार्य हैं ये यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान में रखेंगे आप, तो यहाँ पर इसे आप ध्यान में रखें। एक बार हम फिर से इन सभी प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न क्या होगा, वृक्क के दो प्रमुख कार्य कार्य लिखिए। वृक्क निरर्थक तथा विषैले पदार्थों का निष्कासन करते हैं। दूसरा, वृक्क रक्त के माध्यम से शरीर के अंतः वातावरण को संतुलित बनाए रखते हैं। ये रक्त के पीएच मान, पराक्रमी दाब को, पराक्रमी दाब आदि को संतुलित रखते हैं, यानी स्थिर रखते हैं। इसके बाद दूसरा, दूसरी प्रमुख विशेषता देखेंगे, मनुष्य के श्वसन अंगों की विशेषताएं लिखिए। श्वसन सतह नम होनी चाहिए, श्वसन स्तर पर रक्त कोशिकाओं का जाल फैला हो, फैला होना चाहिए, श्वसन स्तर का क्षेत्रफल अधिक होना चाहिए। इसके बाद हम अगला देखेंगे त्वचा के कार्य। तो यहाँ पर देखेंगे शरीर के ताप का नियमन करती हैं, शरीर की आकृति को बनाए रखती हैं या उत्सर्जन में सहायक होती हैं, पसीने के रूप में अनावश्यक जल एवं खनिज शरीर से बाहर निकालती हैं। इसके बाद अंत में देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न है, मनुष्य में पाए जाने वाले दांतों के प्रकार तथा उनके कार्य लिखिए। मनुष्य में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। कृंतक, ये दोनों जबड़ों में चार चार होते हैं। ये काटने व कतरने का काम करते हैं, इसीलिए इन्हें काटने वाले दांत भी कहा जाता है। उसके बाद दूसरा है रदनक, दूसरा प्रकार है दांतों का रदनक दांत। ये दोनों जबड़ों में चार चार दो दो होते हैं। ये दोनों जबड़ों में जो रदनक होते हैं ये क्या कितने होते हैं? दो दो होते हैं। ये भोजन को चीरने फाड़ने का काम करते हैं। अग्र चर्वणक, ये दोनों जबड़ों में चार चार होते हैं। ये भोजन को चबाने का कार्य करते हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा? चर्वणक, इसको ध्यान में रखेंगे। ये छः छः होते हैं दोनों जबड़ों में और पीसने का कार्य करते हैं भोजन को। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो कि आपको आपकी परीक्षा में देखने के लिए मिल सकते हैं। सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और बोर्ड परीक्षा से संबंधित आपके मन में कोई कमेंट है तो बेझिझक कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।